नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ सुरेश श्रीमाली। आज 8 नवंबर है और साल का आखिरी और वो भी चंद्र ग्रहण शुरू हो चुका है। चंद्र ग्रहण समाप्ति के बाद आप सबसे पहले तो स्नान करें और नए वस्त्र या धुले हुए वस्त्र जरूर धारण करें और ग्रहण के वक्त पहने हुए कपड़ों को या तो डोनेट कर दें और या फिर उन्हें अगले तीन दिनों तक प्रयोग नहीं करना चाहिए और उन्हें धो पहुंचकर घर के बाहर ही कहीं सुखा दें। ऐसा करना ही शुभ माना जाता है। साथ ही अपने पितरों के निमित्त आज दान करना चाहिए या दान का संकल्प लेना चाहिए। ऐसा करने से घर में खुशहाली बनी रहती है और जब पितृ प्रसन्न होंगे तो आप अपने परिवार के साथ सुख, शांति और समृद्धि से जी पाएंगे। चंद्र ग्रहण के बाद पूजा पाठ का विशेष महत्व है। चंद्र ग्रहण के बाद किसी धार्मिक स्थल पर जाना और इस समय भगवान शिव जी की पूजा करना सबसे श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि चंद्रमा शिव की जटाओं पर समाहित है, जिसे हम भाल चंद्र कहते हैं। ग्रहण काल समाप्ति के बाद घर में देवी देवताओं की मूर्तियों को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करना चाहिए। थोड़ी सी दूर्वा के साथ गंगा जल छिड़क दीजिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण काल में घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, इसलिए एक मुट्ठी पीली सरसों ले लीजिए। हर घर के कमरे में, बैल्कनी, रसोई, आसपास जहां पर भी घर के अंदर का हिस्सा है, थोड़े थोड़े आप पीली सरसों छिड़क दीजिए और आधे घंटे के बाद सफाई पीछे से करते हुए बाहर की तरफ वो पीले सरसों निकाल दीजिए। और साफ सफाई खत्म होने के बाद घर में धूप और अगरबत्ती कपूर के साथ गूगल की धूप जलाने से नेगेटिव एनर्जी समाप्त होती है और जो पॉजिटिव एनर्जी है उसका संचार होता है। प्रिय साथियों, यदि आपकी कुंडली में राहु केतु जनित कालसर्प योग है, चांडाल दोष है, ग्रहण दोष है, विष दोष है, श्रापित पितृ दोष है, कोई कष्टदायक, दुखदायक, संकटदायक, परेशानीदायक कोई भी समस्या चल रही है, तो आज आप सवा किलो बाजरा, सवा किलो जौ, सवा किलो उड़द लेकर काले कपड़े में बांध कर रख दें। ग्रहण समाप्ति के बाद पांच अगरबत्ती और तेल का एक दीपक प्रज्वलित करें। अब उन्हीं आसन पर बैठकर राहु केतु को प्रणाम कर अपने ऊपर इनकी कृपा हो ऐसा आप संकल्प लीजिए और प्रार्थना करो। इसके बाद ओम भ्राम भ्रीम ब्रोम सह राहुवे नमः और उसके बाद ओम स्त्राम स्त्रीम स्त्रोम सह केतुवे नमः मंत्र की एक एक माला क्रमशः जाप करें। मंत्र जाप पूर्ण होने के बाद हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि मेरे ऊपर आपकी कृपा दृष्टि रहे, सभी तरह के विघ्न, बाधा, दोष और कुंडली के राहु केतु के दोष समाप्त हो जाए। ग्रहण काल समाप्त होने पर स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर जौ, बाजरा और उड़द को किसी सफाई कर्मचारी को डोनेट करना चाहिए। यदि सफाई कर्मचारी दान न ले या न मिल पाए तो अपने घर की छत पर पक्षियों को चुगने के लिए डाल दीजिए। ऐसा करने से आपको लाभ भी होगा और शांति भी मिलेगी। एक उपाय ऐसा बता रहा हूं जो घर के प्रत्येक सदस्य को करना चाहिए। आज की दुनिया में सबसे बड़ी कोई तकलीफ है तो मानसिक तनाव, अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता है। इसे दूर करने का उपाय सिर्फ भोलेनाथ के चरणों में है।
इसलिए आप 11 या 21 बिल्व पत्र लीजिए, अष्टगंध लीजिए, उसमें थोड़ा गंगा जल डाल के इंक बना लीजिए, स्याही। अनार की कलम लेकर बिल्व पत्र के एक बिल्व पत्र में तीन पत्ते होते हैं। जो मंत्र बता रहा हूं वो तीनों पत्तों पर आ जाए, ये ध्यान रखिए। और उसी मंत्र को बोलते हुए वह बिल्व पत्र आपको शिवलिंग पर अर्पित करना चाहिए। मंत्र है ओम त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रिधायुतम त्रिजन्म पाप संहारम एक बिल्व शिवार्पणम। इसके साथ ही आपके दुख दर्द दोष सब दूर हो जाएंगे और भोलेनाथ पर सब कुछ छोड़ दीजिए। ग्रहण प्रिय साथियों आपदा नहीं है, बल्कि एक अवसर है सिद्धि प्राप्त करने का, इष्ट देवताओं का, अपने माता पिता पूर्वजों का आशीर्वाद प्राप्त करने का है। और यह आशीर्वाद अगर आपको मिल गया तो कोई ग्रहण आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। इसलिए घबराएं नहीं, प्रयोग करें, साधनाओं के पथ पर चलकर इस आपदा को अवसर में परिवर्तित करें। बहुत बहुत शुभकामनाएं, प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।